करने के लिए यह पहले मुझे पता नहीं था लेकां जब मेरा वार में कितना पैसा खर्च हो जाता है कि मेरा कि मेरा मच आपक खर्च हो जांजां सेंची न्यां क्याके यहां व्यक्ति को मेरार मीच परन िपकेर है और दो को लोग को करीब नमक डला था तो हलो फ्रेंसान फैंबली कुट बॉर्निंग मस्का राधर आधर कैसे हैं आप तब मिद्ध आप सथीक होंगे मस्वागता आप सभी का एक और व्लोग में और दोस्तों आज का मेरा ब्लॉग बुलकुल अलग होने वाला है क्योंकि बा कि थे दो अपना जैस दिन चलता रहता है लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हम लोग बोलते हैं चैनल को लाइक करो कमेंट करो कई बार इन की चीजों से हमको मोटिविएं तो मिलती है के इसने जोग मेरे वीडियो देख रहे हैं लाइक पसंद आ रहा है और कमेंट से कभी-कभ में बनाने बाला हूं वह आपके कमेंट से रिलेटेड है बहुत से लोगों ने मुझे कमेंट किया है पिछले कभी कासी समय से आ मैं कोसिस करता हूं वीडियो के अंदर ही आपको जवाब दे जाएं पर वाई आज मेरे को थोड़ा से अलग आइडिया आया है कि कुछ अलग आपको बताया जाए क्योंकि पिछले अफसे भी कमेंट आए ना तो उन्हीं के वारे में मैं सोच रहाता कि जिन लोगों ने सवाल आपके सारे सवालों के जवाब देने वाला हूं प्लरा वीडियो देखना इसकी मत करना क्योंकि लोग damn भाई वीडियो तो देक्ते हैं सब्सक्राइं वे जवालों के चला सकते हैं कर चले चला सकते लग कोई अलक से लाइसंस बनेपनान पड़ता हूँ जाद स्पारा Sumo C और लोगों नहीं देखना चैनल को सब्सक्राइब कर जाना और अगर वीडिऊ में और भीडियो को भी लाइक कर देना चले सुरू करते हैं तो दोस्तों देखिए यह है मेरी मेहंद्रा ट्रियों यह गली में ऐसे यहीं पर खड़ी रहती है रोजाना और इसको चार्जिंग का जो सेट अप है ना मेरा देखों आपको इस पड़ा हुआ दिख रहा है यह इसी की स्टार्ट हो जाती है अब मैंने अर्टिंग में क्या क्या करवा रखा है वो आपको अंदर चलने के बात बताऊंगा सबसे पहले एक बाहिया उनका जवाब देते हैं एक बाहिने मुझे पूचा था कि मेहंद्रा ट्रियों या कोई भी इरिक्षा चलाने के लिए लिए लम लोग चला रहे तो कोई दिक्कत नहीं आ रहे लेकिन उसके बाद में इनकी तादाते बढ़ने लगी बहुत ज़्यादा हो गई तो सरकार ने भाई पूरा का पूरा एक कानून इरिक्षा और इलेक्रिक बाहनों के लिए उसके अंतरकर्त आपको लाइसन्स चाहिए होगा गाड़ी की आर्टी, भीमा, फिटनेस, टैक, जो कुछ भी है जितने भी कॉमर्चिल गाड़ी में होते हैं वो सारे के सारे नूम इसके साथ जुड़ चुके हैं तो आपको लाइसन्स भी चाहिए बागी के जो पेपर वर्क होते हैं वो भी कंप्लीट करना पड़ेगा इसनुआ पैसा ठानी मेरे पास जब मैंने काड़ी करी जी तो हलके हद से करवा आया आप वह देखाता हूं कैसे कैसे और क्या करवा रखता काली सब भाइब सब मेरा पूरा का पूरा घर पकगा है कहीं जगा नहीं अर्टिंग बगैला कराने के लिए लेकिन मेरे गर मेरे यह दो बैस सौरी एक बैस है एक उसका बच्चा है दो निकल गया मुंसे वाई तो यह जगा थोड़ी सी कच्छी है हमारे गर में इस तरह तो यह जगह मुझे अर्थिंग कराने के लिए तो देखी मैंने यहां पर अर्थिंग करा रखती है यह तो अर्थिंग को जो जमीन मे अर्थिंग का पाई पर लोए का और इसी के अंदर एक रोड डलवा रखिए तांबे की जिसके अंदर मैंने लगबक पांच किलो कॉला डल वाला है था और दो किलों के करीब नमक डला था और 200 रुपे का नीलत होता तो ऐसे करके यह अर्थिंग होई थी एलेक्ट्रिक वा अर्थिंग की जरूवत नहीं है लेकि मेंदरा ट्रियों में बहुत ज्यादा जरूवत है क्योंकि मेरे सामदे एक बार समस्य आर्च की है मेरी गाड़ी का चार्जर और वी एमेस दोनों फुक गए थे और जब में पहुंचा तो सबसे पहले उनका सवाल यही था कि घर में आपके में अर्थिंग है या नहीं है तो मैंने का भाई मैंने तो आर्थिंग जबी करवाली थी गाड़ी खरीचते ही उन्होंने का कि हमें फोटो वेजो और कुछ और दिखाने के लिए बोला था बहुत सारे मेरे कंप्लीट थे इसलिए मेरा सिरी में हो गया था अगर मैं जाना वनना लटक जाओ और फज जाओ लेकिन उससे पहले एक चीज़ देख लो भई यह देखिए जो घर के लिए और अंदर के लिए लाइट आती है ना मैंने दो एंसी भी करवा रखी है एक तो घर की है इसमें और एक है मेरी जो गाड़ी के ट्रियों के लिए जाती है की अलगते तो यह भी करवा रख किये मैंने और यही से केवल जाते सीथी इस भारवाले कमरे के लिए जहां पर मैंने चार्जर लगा रखा है तो अंदर चलते हैं यह खुला हमारा दर्वाजा भाई कमरे मां दे रहा होगा पहले लाइट जलानी बड़ेगी तब आपको द कि मैंने एक एक्स्टा एंटीवी ओल लगवाई है ताकि अगर कोई दिक्कत आती है तो यहां पर आ सके और जो खनेक्शन है एक जाता है मेरा अक्सीद आता बोर्ड के लिए और इसी से अर्थ में लगा है यह रहा मेरा बोर्ड यही पर फ्लक लगाता हूं और यह पड़ा और यहां से सीधा का सीधा लाइट मुझे मिल जाती है तो बै कुछ ऐसा मैंने बना रखता है इसमें अभी और ज्यादा सिस्टम आ गए है जो मेहंद्रा वाले वो अलग बताने लगे जब मैंने गाड़ी खरी दी तो वो इसी से मान गईते कि कोई दिक्कत नहीं है और इस चीज यह और खरीगी थी बोल्टेज चेक करने के लिए यह पहले मुझे पता नहीं था लेकर जब मेरा ब्यादा चारजर खुगाता नहीं वहला तो उन्होंने कहा था कि बोल्टेज चेक करके बताने यह होता है बाई बोल्टेज मीटर इसमें दो तारा आती है जो कि यह बाई चेक कर आता है कि बोल्टेज इसमें मैं चेक करता रहता हूं लगबस हर दस पंदरा दिन मेरे बोल्टेज बरावर चल रहेंगी नहीं चल रहे अगर ऊपर नीचे होते लाइट वाले को बुलाके चेक करा सकते हैं आप तो यह सब भूना बहुत जरूरी है बनना आप सब दिखा दिया मैंने कैसे मैंने अर्षिंध दर्वा रख किया है कैसे मैंने गाड़ी को चार्ज करता हूं और मेंडरे चप्षा पूंख करने में में थे जादा है, मैंने बहुत ज्यादा मोटा मोटा अंदा जाए क्योंकि मेरे घर की मेरे घर की और में ट लिखे लर नहीं लगा है तो पूरी तरह से इमानदारी से एक ही इजेक्ट तो नहीं बता सकता पर थोड़ा सा जो अन्दा जाए उसके साथ से बता हूं तो पचासर देजिली खाजाती है एक वार की चार्जिंग में बड़की ठोड़ा वहत ऊपर नीचे हो सकता है जितना मैंने नापा उतना बता दि तो आई हुप कि मैंने सारे सवालों को जवाब दे दी होंगे बागी आपको और कोई सवाल है तो कमेंट करके पूछ लीजेगा और वीडियो को लाइक कर दीजेगा आपके लाइक और कमेंट हमारे लिए बहुत जरूरी होते हैं और इसी के लिए सारी मेहनत होती है इससे दो चीज़ें मिलती हैं हमको सहला पर पूछ सान मिलता है मिसलब एनरजी मिलती है कि हमारे वीडियो को इसी कोई देख रहा है और उसको पसंद दिया रहे हैं बाकि कमेंट से यह होता है कि कई बार आइडियास मिल जाते हैं अब रोजाना में घर से स्टेशन और यही वीड अब आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करना चैनल को स्प्राइब करना अपने जाइब को सपोर्ट करना प्लीज करना चलिया मिलते आप से नेस्ट बाग में तब तक लिए राधे राधे नमस्कार